Hello friends, welcome back to my channel. मेरा नाम है meenamalik। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल जो हमारी डेली लाइफ में ही होते हैं electrostatic charge के। वैसे तो मैं इसके ऊपर एक वीडियो और बना चुकी हूँ, लेकिन फिर मुझे दो एग्जाम्पल और नए मिले यहाँ पे, तो मैंने सोचा ये भी मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। तो इसका एक एग्जाम्पल है हमारे पास इलेक्ट्रोस्टैटिक का। जैसे ही हम क्या करते हैं, हमारी टैप चली होती है नल, तो उसके उसके अंदर नॉर्मल water flow कर रहा होता है उस टाइम पे, लेकिन जैसे ही अगर हम कोई चार्ज जो ग्लास रोड है वो उसके नज़दीक लेके जाते हैं तो क्या होता है, जो उसके जो उसका वाटर होता है, वाटर का फ्लो है जो नॉर्मल फ्लो, उसमें बेंड नज़र आता है हमें, मीन्स वो उसकी तरफ अट्रैक्ट होता है थोड़ा, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ देख भी रहे हो कि पहले तो क्या था, ये तो इसका नॉर्मल पाथ था, ठीक है, लेकिन जैसे ही हम ये इलेक्ट्रोड इसके नज़दीक लेके आए तो ये क्या हो गया, थोड़ा इसकी तरफ बेंड हो गया, मीन्स ये इसकी तरफ अट्रैक्ट हुआ। तो जो ये अट्रैक्शन का कारण क्या था, क्योंकि जो हमारा वाटर होता है ना, उस वाटर के का जो फॉर्मूला होता है उसका फॉर्मूला है एच टू ओ, और उसके अंदर हमारे पास एच पॉजिटिव आयन और O negative O two negative ion present होते हैं। तो इसका क्या होता है, जो वाटर के पॉजिटिव चार्ज होते हैं वो तो एक लेयर पे कलेक्ट हो जाते हैं, और ऐसे ही जो ऑक्सीजन के नेगेटिव जो चार्ज्ड आयन होते हैं वो एक साइड में कलेक्ट हो जाते हैं, इसलिए वो अट्रैक्शन शो करते हैं, ठीक है। और अगर आपको इसके बारे में बहुत डीपली जानना है तो मैंने आप इस यूट्यूब पे चार पांच वीडियो में डाल चुकी हूँ, तो आप वो देख सकते हो। उस आपको बिल्कुल इसका जो बेस है इलेक्ट्रोस्टैटिक का वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा भी मैंने उसमें बहुत सारे एग्जाम्पल हमने पढ़े हैं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक कैसे हमारी लाइफ में रोल प्ले करता है और का हार्मफुल भी हो सकता है, ठीक है। और ये थोड़े टाइम के लिए होता है, ये कोई कंटिन्यूटी में रहता नहीं है। अगर कंटिन्यूटी में रखना है तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, उस जो हमने जैसे एक metallic sphere का एग्जाम्पल लिया था, उसको हमने इंसुलेटिंग बॉडी के ऊपर रखा था, फिर उसको ग्राउंडेड किया, उसका जो हाफ चार्ज था मीन्स पॉजिटिव या नेगेटिव में से हाफ को हमें ट्रांसफ़र करना पड़ेगा अर्थ में, तब जाके हम उसके ऊपर कोई एक चार्ज क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब जो सेकंड एग्जाम्पल है हमारे पास, ये था हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल जो आपको आपने कभी सोचा नहीं होगा वैसे ये, ठीक है, कि जब हम क्या करते हैं चार्ज ग्लास रोड को वाटर के नॉर्मल वाटर का फ्लो हो रहा है उसके पास लेके जाते हैं तो वो उसमें बेंड आता है, वो किसके कारण आता है, उसके आयंस की अट्रैक्शन के कारण ही आता है, ठीक है। क्योंकि जो वाटर के नेगेटिव आयंस होते हैं और जो हमारी इलेक्ट्रोड है उसके ऊपर पॉजिटिव आयन है, उनके बीच में अट्रैक्शन होती है, क्योंकि हमें पता है कि जो डिफरेंट चार्ज होते हैं उनमें अट्रैक्शन होती है और जो सेम चार्ज होते हैं उनमें रिपल्सन होती है, ठीक है। अट्रैक्शन का मतलब नज़दीक आते हैं और आकर्षित होते हैं, और रिपल्सन का मतलब दूर भगाते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल। तो अब हम चलते हैं अपने सेकंड एग्जाम्पल की तरफ, वो भी हमारी डेली लाइफ का ही है, अगर आपने कभी ऑब्ज़र्व किया हो, नोट किया हो। जैसे हम क्या करते हैं, जब हम कॉम कर रहे होते हैं तो हमारी कॉम्ब और जो हेयर है वो भी चार्ज हो जाते हैं, ठीक है, friction की वजह से। तो ऐसे ही क्या है, अगर हम क्या करें, एक वाइट paper लें और उसको प्रेस कर लें, मतलब आयरन करें तो आयरन करने से क्या होएगा, friction हो रही है आयरन में और paper में, तो उसकी वजह से क्या होगा, उसके ऊपर चार्ज हो जाए हो जाएगा जो हमारा वाइट paper है। और जब उसको हम TV स्क्रीन के पास लेके जाते हैं तो वो उसके साथ अट्रैक्शन शो करता है और वो उसके ऊपर चिपक जाता है, ठीक है। तो ये भी एक इलेक्ट्रोस्टैटिक का ही एग्जाम्पल है जो आपको यहाँ स्क्रीन में शो भी हो रहा होगा, ठीक है। अगर आपको और देखना है इसका एग्जाम्पल, तो आपने stiching करती हुई कोई फीमेल या मेल देखा होगा, तो वो क्या करते हैं, उसके अंदर एक buckram नाम का कंपोनेंट होता है जो वो यूज़ करते हैं, जैसे कॉलर वगैरह में डालते हैं और जो नीचे की मोरी होती है उसमें यूज़ करते हैं। तो अगर वो भी buckram भी क्या करें, प्रेस करके आयरन करके अगर यूज़ की जाए तो वो भी कपड़े को चिपक जाती है। उसका चिपकने का भी जो रीज़न है वो यही है कि वो चार्ज हो जाती है और चार्ज होने के कारण जो हमारा जो भी क्लोथ होता है जिसको वो सील रहे होते हैं उसके ऊपर वो चिपक जाता है। तो ये थे कुछ एग्जाम्पल नए जो मैंने देखे और आपसे शेयर किए। तो आप भी ऐसे नोट करते रहिए अपने सराउंडिंग में, तो आपको ऐसे ऐसे बहुत एग्जाम्पल और मिल सकते हैं। अगर आपको मिले तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना ताकि मुझे भी पता लगे कि और कौन से एग्जाम्पल इसके हो सकते हैं। अब हम चलते हैं, लास्ट टाइम वीडियो में हमने स्टडी किया था कि जो चार्ज है वो हम इंडक् इंड्यूस कर सकते हैं by contact of a induced charge. Means क्या हो, एक तो हमारे पास जो बॉडी है जो हम नज़दीक लेके आते हैं कॉन्टैक्ट में, एक तो अनचार्ज बॉडी ले ली और दूसरी हमने चार्ज बॉडी ले ली। जब उन दोनों को कॉन्टैक्ट में लाते हैं तो उनके ऊपर भी हम चार्ज इंड्यूस कर सकते हैं। तो ऐसा ही आज हम दोबारा एक एग्जाम्पल पढ़ेंगे। उस दिन हमने एक metallic sphere के साथ किया था, लेकिन आज हम क्या करेंगे, टू metallic sphere के साथ डिस्कस करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। आगे ये है हमारे पास how we charge two sphere by induction. जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में देखा कि हमारे पास एक metallic sphere होता है और जब हम कोई चार्ज बॉडी उसके कांटेक्ट में लेके आते हैं तो वो चार्ज हो जाती है और उसका चार्ज मतलब गायब ना हो, क्योंकि एक टाइम के बाद अगर हम कोई भी चार्ज बॉडी है अगर उसको हम अर्थ करवा देते हैं तो उसका चार्ज सारा का सारा जो उसके अंदर चार्ज होता है वो अर्थ के साथ बैलेंस हो जाता है और वो न्यूट्रल हो जाती है। तो ताकि वो न्यूट्रल ना हो तो हमने उसको इंसुलेटिंग प्लेट या फिर बोर्ड के ऊपर भी रखा हुआ था ताकि उसके अंदर जो चार्ज इंड्यूस होगा वो उसके अंदर ही रहे, ठीक है। तो अगर अब हम ये Two Sphere वाला अगर एग्जाम्पल देखें तो इसके अंदर क्या होगा, जैसे हमने क्या किया यहाँ पे, हमने यहाँ पे ए और बी दो metallic sphere ले लिए, उनको भी हमने इंसुलेटिंग बोर्ड के ऊपर रख दिया ताकि क्या हो, जब ये चार्ज हो तो इसका चार्ज अर्थ में ट्रांसफ़र ना हो और ये न्यूट्रल ना हो, क्योंकि हमें पूरी की पूरी एक्टिविटी चेक करनी है कि होता क्या है, ठीक है। तो क्या किया हमने, ये नज़दीक रखे थे लेकिन दोनों अनचार्ज थे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था यहाँ पे। लेकिन जैसे ही हम एक चार्ज बॉडी यहाँ पे लेके आए तो क्या हुआ, जैसे हम ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड लेके आए यहाँ पे ग्लास रॉड, तो इसने क्या किया, इनके ऊपर चार्ज इंड्यूस कर दिया क्योंकि ये दोनों कॉन्टैक्ट में है, ठीक है। तो क्या होगा, अब अगर इनको दोनों को कंबाइन किया जाए, कंबाइन करके देखें तो इसकी एक साइड तो ये बनती है और एक साइड ये बनती है। जैसा हमें पता है कि जब हम कोई चार्ज बॉडी किसी अनचार्ज बॉडी के कॉन्टैक्ट में लेके आते हैं तो क्या होता है, उसकी जो एक साइड में हमारा तो वो चार्ज इकट्ठा हो जाता है जिसको वो अट्रैक्ट करता है, चार्ज बॉडी वाला चार्ज, ठीक है, और एक साइड में वो इकट्ठा हो जाता है जो इसको रिपेल करता है, मीन्स अपोजिट सेम चार्ज, ठीक है। जैसे अब ये हमारे पास ये जो रोड है इसके अंदर पॉजिटिव चार्ज है, अब जो नेगेटिव चार्ज है वो तो यहाँ पे कलेक्ट हो गया, और जो पॉजिटिव चार्ज है जो इसको रिपेल करता है वो अपोजिट साइड में जाके कलेक्ट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे दोनों जो हमारे metallic sphere हैं ये चार्ज तो हो गए, लेकिन अब क्या करना पड़ेगा हमें इसको, अगर हम इनको दोनों को अलग अलग कर देते हैं, अभी तो ये कॉन्टैक्ट में है, अगर हम इन दोनों को अलग अलग करते हैं तो जो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, इस जो लेयर के ऊपर है सिर्फ नेगेटिव चार्ज है, और हमने क्या किया इसके साथ कॉन्टैक्ट बना के रखा, अगर इसके साथ कॉन्टैक्ट बना के रखें ना तो पॉजिटिव इधर नहीं आएगा, पॉजिटिव सारा उधर ही रहेगा और नेगेटिव इधर इस ए के ऊपर रहेगा, ठीक है। तो फिर हमने क्या किया नेक्स्ट स्टेप में कि हम ए को, ए के तो नज़दीक थी जो ये हमारी ग्लास रोड थी, ठीक है, लेकिन बी से हमने दूर कर दिया, और हमने ये ऐसा जब तक इसको जब दूर किया तो हमने इसको इसके कॉन्टैक्ट से दूर नहीं हटने दिया, क्योंकि अगर जैसे ही इसको कॉन्टैक्ट से दूर हटाते तो ये जो चार्ज था दोबारा मिक्स हो जाता आपस में, तो हमें मिक्स नहीं करना था, अलग अलग रखना था इसको। तो जैसे ही इनको अलग किया तो इनके ऊपर अलग अलग चार्ज हो गया। अब क्या है, देखो यहाँ पे नेगेटिव है इसके ऊपर और इसके ऊपर पॉजिटिव है, इसका सारा पॉजिटिव, इसका ए वाले का सारा पॉजिटिव इसके अंदर चला गया था और इसका सारा नेगेटिव इसके अंदर चला गया था। और अब हमें पता है कि पॉजिटिव नेगेटिव को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। तो हमने यहाँ से क्या किया, ये जो ग्लास रोड थी ये हटा दी, ठीक है। जैसे ये रिमूव की तो इसको रिमूव करते ही जैसे हमने ये दोनों को थोड़े से स्पेस के में दे के हमने इसको इनको रखा, तो क्या हुआ, जो इसका नेगेटिव चार्ज था जो अपोजिट साइड में था पहले, वो क्या हुआ भाग के इसकी बी साइड, बी वाली साइड में आ गया, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव क्या हो गए, एक, एक साइड में इकट्ठे हो गए, क्योंकि वो अट्रैक्ट करते हैं, तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे। अब क्या किया हमने, जो हमारा फिफ्थ स्टेप है यहाँ पे वो ये है कि जैसे ही अलग अलग करके रख दिया हमने, तो ये जो नेगेटिव चार्ज था वो भी पूरे में यहाँ पे फैल गया, पूरे metallic sphere में, और जो बी वाला था वो भी पूरे metallic sphere में फैल गया। तो ऐसे करके सिर्फ फाइव स्टेप्स में हम क्या कर सकते हैं, चार्ज इंड्यूस कर सकते हैं हमारे, अगर दो हम metallic sphere लेके चलते हैं, ठीक है। तो I hope कि आपको ये अच्छे से समझ में आया हो, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी ज़रूर कीजिए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलती रहेगी और मैं ऐसे ही आपके लिए नई नई पे नई वीडियो लेके आती रहूँगी, ठीक है। तो तब तक के लिए अलविदा।